DLSA अंबाला बनेगा लाखुल लोगों का सहारा लीगल एड के साथ साथ अब दी जाएगी स्वास्त को लेकर जानकारी कोरोना में हुए अनाथ बच्चों को मिलेगा बड़ा सहारा आज हमने दो प्रोग्राम्स लॉंच करे हैं DLSA के बहाफ पर जिसमें हमें volunteer doctors मिले हैं जिनके जो की free consultation देंगे कोविड के patients को इस बारे में हमने पहले भी लोगों से बात की थी वो अपने आप आगे आई हैं इन services को देने के लिए दूसरा है सने और विश्वास इसमें जैसे कि हमने पहले बताया था उन बच्चों के parents जिनके parents इसमें कोविड में चले गए हैं और जिनको family की foster care की financial assistance की और education या rehabilitation में जुरत है उन बच्चों के लिए ये एक project है जो हमने start किया है BPO से हमें list आ गई है जिसमें 12 इसे बच्चे जिले में पाए गए हैं और इनकी जो list है अब हम CWC will take child welfare committee into picture now and we'll collaborate with district program officer also और कुछ NGOs हैं जो कि इन बच्चों को help करेंगे वापस mainstream में लाने में तीसरी जो बात है एक vaccination drive आज जेल में चल रही है यह भी हमारी जो बहुत सारी drives हमने vaccination की चलाई है उसी का एक part है आज female ward में और main ward में जेल के vaccination drive जो हो रही है पहले कैदी आगे नहीं आ रहे थे बट अभी they have started to come forward because jail superintendent and we all from legal service authority have motivated them so they are coming forward and they are doing this getting themselves vaccinated अंबाला से अंगुर कपूर की रिपोर्ट